लड़ू को हमेशा मीठे के तौर पर देखा जाता है, लेकिन मेथी के सेहतमन लड़ू कैसे बनते हैं मैं आपको बताता हूँ नमस्कार, स्वागत आपका पकवान गली में, मैं हूँ आपका होस्ट ददन भाई तो आईए, बनाते हैं मेथी के लड़ू, इसके लिए मैंने लिए हैं 1.500 ग्राम मेथी दाना, इन्हें मैं रोष्ट करूँगा कई लोग मेथी के लड़ू बनाते वक्त, इन्हें दूध में भिगो कर रखते हैं रात भर 5-6 गंटे तक, जिससे इनकी कड़वार चली जाए लेकिन मैं जिस तरीके से बना रहा हूँ, उस पे भी मेथी के लड़ू हैं, उनका स्वाद कड़वा नहीं होगा तो मेथी दाने बढ़िया तरीके से भून चुके हैं, मैं इन्हें एक प्लेट पे निकाल लेता हूँ, प्लेट पर निकाल लिया ये, इसी पैन पे पॉपी सीड्स जिन्हें बोलते हैं खस-खस के दाने हैं ये भी डाल लिया वैने, एक मिनट वा मुस्किल चलाते हुए इ तो ये खस-खस दाने मैंने भून लिया हैं, इन्हें भी कटोरी में निकाल लेते हैं अब पैन है, उस पे डालते हैं घी, एक कटोरी घी लिया है, जैसे गी गरम हो जाएगी, मैं इस पे गोंद डाल कर भूनूंगा और फिर उन्हें निकाल लेंगे गोंद डालने के बाद इसे तब तक पकाएं जब तक ये फूल कर बड़ा ना हो जाए, तो इसे चलाते हुए भूनेंगे इसे लाल होने तक बिल्कुल भी फ्राई नहीं करना है, जैसे ये फूल कर बड़ा हो गया, समझ लीजिए कि गोंद पक चुका है और इसे अब बरतन में निकाल लेंगे गोंद भूलने के बाद अब भारी है मेथि दानो को पीसने की, तो इनहीं मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल लिया है, और हम इनहीं बारिक पीस लेंगे तो मेथी दानों को हम पीस कर पॉडर बना लेंगे तो मैंने मेथी दानों को पीस लिया है और बारिक पॉडर बना लिया है यह बढ़िया बारिक पॉडर हो गया है इन्हें छान लेंगे और जो भी बड़े दाने हैं उन्हें निकाल देंगे और उन्हें पीस लेंगे. ये मैंने पॉड़र छान लिया है, तो ये मेथी पॉड़र बिल्कुल रेडी है. अब इस मेथी पॉड़र में जाएगा क्या? जो गी है, गरम-गी है. ये मैं गी इस पे डाल दे रहा हूं. गरम-गी डालने से जो मेथी की कड़वाद न, वो भी कम हो जाएगी और लड़ूओं का स्वाद भी बढ़ जाएगा. ये डाल दिया है, इन्हें मिला लेते हैं. गोंद है, गोंद को भी क्रस्ट कर लेते हैं, ग्राइंडर में डाल कर हल्का सा पीस लेते हैं. आप चाहें तो बेलंसी इन्हें दबा कर कूट भी सकते हैं, मैं इन्हें मिक्सर ग्राइंडर में क्रश्ट कर रहा हूँ. गोंद को भी पीस लिया है, और इसे भी दरदरा पीसा हुआ है. ज्यादा गरम गोंद ना पीसें, नहीं तो ये हलके से पेष्ट भी हो सकता है, चाहें तो कूट लें, उस पर बढ़िया रहेगा, तो गोंद और जो मेथी पॉड़ेर हैं वो बढ़िया तरीक से मिक्स कर लिया है, अब हम बनाते हैं चासनी, तो इसके लिए 1.500 ग्राम हो जाए और हमारे लड़ू बनने इतने हो जाएंगे, हम इतना देर तक इने पकाएंगे, तो गुड़ भी मेल्ट हो चुका है, इसे हटा देते हैं आथ से, और इस पे जो बाकी हमने मेथी का पेस्ट बनाया हुआ है, ये इस पे ट्रांसफर कर देते हैं, डाल देते हैं, ये भी एक चोथाई का टोरी है, छोटे टुकडो में काट लिया है, बादाम है, इन्हें चार से पांच घंटे तक पानी मभ्योगो कर रखा था, छील लिया है और इन्हें भी बारिक टुकडो में काट कर इस पे मिला दे रहे, थोड़े सी लैची दाने, एक चोथाई अब हम लड्डू बाधेंगे, एक मुठी पूरा पमिस्रन ले और इसे बानते हुए, इसी तरीके से आप भी मेथी दाने के लड्डू बना लीजिए, और मुझे बताईएगा कि आपको ये रिस्पी कैसी लगी, अगर पसंद आए तो वीडियो को पाना लीजिए, और मु लाइक, कमेंट और शेयर भी कीजिएगा